Hello everyone, this is Prashant Singh and welcome to AEC plus. मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर तरीके से चल रही होगी। देखिए, एक चीज़ याद रखिए कि कामयाबी और नाकामयाबी दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और ये दोनों ही एक समय के बाद बदल जाते हैं, ये दोनों ही स्थायी नहीं है। तो अगर आप नाकामयाब हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको उस चीज़ से बाहर निकलने के लिए और अपनी कामयाबी तक पहुंचने के लिए मेहनत करने की ज़रूरत है। और अगर आप कामयाब हैं तो उसका घमंड मत करिए, क्योंकि वो भी कामयाबी परमानेंट आपके पास हो सकता है कि ना रहे। तो उसको मेंटेन रखने के लिए उसका उसके लिए आप मेहनत जो है वो भी करते रहिए। तो इस चीज़ को समझाने के लिए मेरे पास जो लाइन है वो ये कि कामयाबी और नाकामयाबी दोनों जिंदगी के हिस्से हैं, दोनों ही स्थायी नहीं है। तो स्थायी बनाए रखने के लिए उसके लिए आपको लगातार मेहनत करना पड़ेगा। और अगर नाकामयाबी है, इससे बाहर निकलना है और कामयाबी की तरफ पहुंचना है तो उसके लिए भी मेहनत करना पड़ेगा। तो बस मेहनत करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए और एक दिन सफलता आपके कदम जरूर चूमेगी। देखिए, लास्ट क्लास में मैंने आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा था कि after whom was Udhampur railway station renamed, Udhampur railway station का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो याद रखिए कि अब उधमपुर रेलवे स्टेशन जो है वो शहीद कैप्टन तुषार महाजन के नाम से जाना जाएगा। अब हम उसको शहीद captain Tushar Mahajan railway station जो है वो कहते हैं। ऐसा क्यों किया गया? तो तुषार महाजन का जो जन्म है वहाँ कहाँ हुआ है, वो उधमपुर में हुआ है 25 मई उन्नीस सौ सतासी को। और उधमपुर जम्मू एंड कश्मीर में उनके जन्म के साथ ये उनकी यात्रा जो है वो शुरू होती है। पंपोर ऑपरेशन की अगर बात करें तो उसमें तुषार महाजन जो है उसमें उनको सर्वोच्च बलिदान वीरता जो है वो देखने को मिली थी। और लगातार वहां से अगर आप देखेंगे तो तुषार महाजन के बारे में हम लगातार न्यूज़ में भी सुन रहे थे। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा कि अब उधमपुर रेलवे स्टेशन किस नाम से जाना जाएगा, वो शहीद कैप्टन तुषार महाजन के नाम से जाना जाएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो क्या है, तो वो राइनो से रिलेटेड है और वहां पर बोल रहा है कि when was world rhino day celebrated recently, हाल ही में विश्व गेंडा दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व गेंडा दिवस जो मनाया गया है वो कब मनाया गया, वो 22 सितंबर को मनाया गया। लगातार डे से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो हम कर रहे हैं, लगातार हम ये देख रहे हैं कि किस दिन कौन सा डे सेलिब्रेट हो रहा है। क्यों? क्योंकि इनके एग्जाम में आने की संभावना सबसे ज्यादा है। सेकेंड सितंबर की बात करें तो वर्ल्ड कोकोनट डे है। फिफ्थ सितंबर जो है वो इंटरनेशनल चैरिटी डे के तौर पर जाना जाता है। सेवन सितंबर की अगर हम बात करते हैं तो international police cooperative cooperation day के तौर पर मनाया जाता है। अगर हम एट सितंबर की बात करते हैं तो वहां पर आपको इंटरनेशनल लिटरेसी डे और कुछ और भी दिवस दिखेंगे। नाइन सितंबर को अगर आप देखेंगे तो world first aid day, Himalaya day और चीजें आपको दिखेंगी। टेंथ सितंबर जो है वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे है। Eleven September national forest मार्टियर्स डे है। 14 सितंबर जो है वो हिंदी डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। अब आप मुझे ये बताएंगे कि सर नेशनल या इंटरनेशनल, बात समझ में आ रही है। 15 सितंबर की बात करें तो इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी के तौर पर मनाया जाता है। 16 सितंबर जो है वो वर्ल्ड ओजोन डे के तौर पर मनाया जाता है। 17 सितंबर वर्ल्ड patient safety day के तौर पर मनाया जाता है। 18 सितंबर जो है वो वर्ल्ड बम्बू डे है और सेलिब्रेट करते हैं। और 21 सितंबर की अगर हम बात करते हैं तो इंटरनेशनल पीस डे के तौर पर हम उसको सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पर ये लिस्ट है, अभी तक जितने भी क्वेश्चन हमने किए हैं डे से रिलेटेड सितंबर मंथ के, वो यहाँ पर है। इसको देख लीजिए, इसको याद कर लीजिए और एग्जाम में अगर आए तो इसको जरूर ही सही कर दीजिएगा, गलत करके मत आ जाइएगा। बात समझ में आ रही है? चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। एक पेड़ की ये बात कर रहे हैं और है देवदार का पेड़, सबसे पुराना देवदार का पेड़। क्वेश्चन आ रहा है कि sir where was the world's oldest cedar tree founded recently, हाल ही में विश्व का सबसे पुराना देवदार का पेड़ कहाँ पाया गया है, ठीक है, या उसका दावा किया गया है। तो सबसे पुराना जो देवदार का पेड़ है वो जम्मू एंड कश्मीर में हाल ही में पाया गया है, उसकी खोज की गई है, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो जम्मू एंड कश्मीर में बंगास वैली फेस्टिवल जो है उसका आयोजन किया जाएगा। बात समझ में आ रही है। जम्मू एंड कश्मीर के भद्रवाह राजमा और रामबन सुलाई शहद, इसकी भी कहानी मैंने आपको बताई है, इन दोनों को जीआई टैग जो है वो मिला हुआ है। कश्मीर जो है वो मिस वर्ल्ड 2023 कार्यक्रम की मेजबानी करेगा। जम्मू में सात दिवसीय बहुभाषी लघु कथा महोत्सव जो है उसकी शुरुआत की गई है। जम्मू कश्मीर में दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल पर राष्ट्रीय ध्वज जो है वो फहराया गया है। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपको कराया है, फटाफट बता दीजिएगा कि कहां पर, किस जगह पर दुनिया का सबसे ऊंचे स्थान पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का जो न्यूज़ थी वो किस जगह पर थी, वो स्थान कौन सा था, और वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में क्या शामिल हुआ। ट्यूलिप गार्डन से रिलेटेड चीजें भी मैंने आपको बताई थी, तो ये वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल हो गया है जो जम्मू एंड कश्मीर से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वो क्या बोल रहा है कि हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने कला क्रांति मिशन के लोगों का अनावरण किया है। Recently the governor the governor of which state has unveiled the logo of Kala Kranti mission. अब कला क्रांति मिशन के लोगों की अगर हम बात करें और आपसे ये पूछे कि सर किस राज्य के राज्यपाल ने ये किया है, तो याद रखिए कि वो किसने किया है, वो वेस्ट बंगाल ने किया है। वेस्ट बंगाल से संबंधित अभी कुछ दिन पहले ही, है ना, दो दिन पहले ही मैंने आपको बताया कि सर यूनेस्को की साइट पर एक और साइट जुड़ गई है, है ना, और वहां पर आप देखेंगे तो 41th नंबर की जो साइट थी वो कौन सी थी, वो थी शांति निकेतन। तो शांति निकेतन को क्या किया गया है, यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया है। भारत की बात करें तो भारत में टोटल कितनी हो गई हैं, तो 42 हो गई हैं, ठीक है। अब 42 नंबर पे कौन है वो भी मैंने आपको बताया है, तो अगर आपको पता है तो कमेंट करके आप वो भी बता दीजिए। पश्चिम बंगाल ने 15 अप्रैल को पोइला बैसाख मनाने का फैसला जो है वो किया है, ठीक है। कोलकाता शहर ने वायु गुणवत्ता पूर्व चेतावनी प्रणाली अपना ली है और एसएसबी ने सिलीगुड़ी में चौवन फीट के तिरंगे झंडे का अनावरण भी किया है, ठीक है। और वेस्ट बंगाल की बात कर रहे हैं तो दीदी का नाम आपको पता ही होना चाहिए कि यहाँ की जो सीएम है वो कौन है, वो ममता बनर्जी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो है who was who has been honoured with the prestigious Eklavya award recently. हाल ही में प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, ठीक है। इनका नाम है पलक शर्मा, ठीक है। अभी हाल ही में आप देखेंगे तो पलक शर्मा को क्या किया गया है, एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पलक शर्मा जो है वो कौन है, पलक शर्मा की अगर आप बात करेंगे तो एक गोताखोर हैं ये। इनकी उम्र 16 वर्ष की है, ठीक है, एक गोताखोर है और इनकी उम्र जो है वो 16 वर्ष की। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर ये जो एकलव्य पुरस्कार है ये किस फील्ड में प्रदान किया जाता है, तो अगर आपसे क्षेत्र पूछेगा तो आप खेल बताएंगे। बात समझ में आ रही है, खेल के क्षेत्र में एकलव्य पुरस्कार जो है वो प्रदान किया जाता है यहाँ पर। और याद रखिएगा किसको प्रदान किया जाता है, तो 19 वर्ष या कम आयु वालों को, ठीक है। तो एकलव्य पुरस्कार पाने का दावेदार जो है वो कौन हो सकता है, वो 19 वर्ष या उससे कम आयु के जो खिलाड़ी हैं वो एकलव्य पुरस्कार पाने के दावेदार हो सकते हैं। अभी किसको मिला है, पलक शर्मा को मिला है जो 16 वर्ष की हैं और गोताखोर। बात समझ में आ रही है। क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो क्या बोल रहा है, <clears throat> तो which state government recently introduced a bill to regulate the appointment of state vice chancellors? हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्यों के कुलपतियों की नियुक्ति को विनियमित करने के लिए एक विधेयक जो है वो पेश किया है, और वो राज्य कौन सा है जहां पर कुलपतियों की नियुक्तियों को क्या किया जाएगा, रेगुलेट किया जाएगा, विनियमित किया जाएगा। वहां पर जो राज्य है वो है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश है जो वहां पर वाइस चांसलर की नियुक्ति की जाएगी राज्य में, उस राज्य के वाइस चांसलर की नियुक्ति को क्या करेगा वो रेगुलेट करने के लिए संसद में अपने आप देखेंगे तो वो एक बिल जो है वो पेश करने, मतलब उन्होंने अभी एक बिल जो है वो पेश किया है। हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल आपको पता ही है कि शिमला है। हिमाचल प्रदेश के सीएम जो है उनका नाम है सुखविंदर सिंह सुक्खू और हिमाचल प्रदेश का एक निक नेम है जिसको आप माउंटेन स्टेट के नाम से जानते हैं, राइट। इसको बोलते हैं माउंटेन स्टेट। दूसरा इसमें आपको याद रखना है कैपिटल क्या है, तो कैपिटल है इसकी शिमला और सीएम जो काफी पॉपुलर है वो है सुखविंदर सिंह सुक्खू, सुखविंदर सिंह सुक्खू। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि अगर हिमाचल प्रदेश की बात आती है तो याद रखिए कि माउंटेन स्टेट कहलाता है, शिमला कैपिटल है, सुखविंदर सिंह सुक्खू जो हैं वो इसके सीएम हैं। और अगर गवर्नर भी याद रखना है तो गवर्नर भी आप याद रख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश के गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला हैं। बात समझ में आ रही है? तो अगर आप गवर्नर चाहें तो वो भी आप याद रख सकते हैं, कौन है, वो है शिव प्रताप शुक्ला, राइट। तो ये याद रखिए। दूसरा, हिमाचल प्रदेश के बारे में बात कर रहे हैं तो अभी क्या क्या रिसेंटली न्यूज में बना हुआ है वो देख लीजिए। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने विकलांग बच्चों को सशक्त बनाने के लिए सबल योजना की शुरुआत की है। हिमाचल प्रदेश सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है। हिमाचल प्रदेश में मैपिंग तिब्बत प्रदर्शनी का आयोजन अभी किया गया था और ये क्या था, इस पे क्या चीजें थी, किस चीज की प्रदर्शनी हो रही थी, सब चीजों पर हमने डिस्कशन किया है और इससे संबंधित क्वेश्चन भी पहले किए हुए हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार ने हस्तशिल्प एवं हथकरघा निगम का नाम बदलकर हिम क्राफ्ट कर दिया है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये याद रखिएगा। और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सशक्त महिला ऋण योजना जो है उसकी शुरुआत कर दी है। तो ये सारे पॉइंट हमने पहले किए हुए हैं, सिर्फ मैं रिकॉल कराने के लिए ताकि आपको चीजें याद रहें, उसके लिए मैं आपको ये बार बार याद कराता रहता हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए कि which com which car company has recently decided to end produce diesel cars by 2024। हाल ही में किस कार कंपनी ने 2024 तक डीजल कारों का उत्पादन बंद करने का निर्णय लिया है? तो वो कंपनी जो है वो वोल्वो है। और वोल्वो का ये कहना है कि हम क्या करेंगे, 2024 तक है ना, जो डीजल कार है उनको पूरी तरीके से उनके प्रोडक्शन को खत्म कर देंगे और खत्म करने के बाद हम सिर्फ क्या करेंगे, सिर्फ इलेक्ट्रिकल व्हीकल या इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है का उत्पादन करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो अभी वोल्वो जो है वो बनने वाली है totally electric vehicle producer company के तौर पर, आप इसको जानेंगे। वोल्वो की अगर आप बात करते हैं तो वोल्वो का जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ है वो 1927 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है, वो स्वीडन में है। और इसके अगर फाउंडर की बात करते हैं तो उसका नाम है असर गे, गेब्रियलसन और गुस्ताव लार्सन, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये भी याद कर सकते हैं।
फाउंडर अगर भूल भी रहे हैं तो कोई समस्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। Recently prime minister Modi has invited the president of which country to to be the chief guest on Republic Day. हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि बनने के लिए आमंत्रित किया है? और वो और कोई नहीं है बल्कि यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडेन। ठीक है, तो याद रखिएगा कि यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडेन जो है वो इस साल हमारे देश में रिपब्लिक डे पे चीफ गेस्ट के तौर पर शामिल होंगे। बात समझ में आ रही है? भारत और यूएसए के बीच की अगर हम बात करें तो लगातार इनके बीच में अगर आप देखेंगे तो लगातार इनके बीच में कहीं ना कहीं अलग-अलग पहलुओं में तालमेल जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। दोनों देशों के बीच में एक मैत्रीपूर्ण व्यवहार जो है, मैत्रीपूर्ण वातावरण जो है वो एक तरीके से डेवलप हो रहा है। और अभी हाल ही में आप देखेंगे कि क्वाड कंट्री जो है, जिसमें दोनों देश शामिल हैं, क्वाड कंट्री के जो क्वाड कंट्री के जो एक तरीके से फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन फॉरेन मिनिस्टर ने भी अभी हाल ही में क्या किया है, एक समिट में हिस्सा लिया है। आपके लिए क्वेश्चन यही है कि क्वाड नेशन जो है वो किस समिट का अभी हाल ही में हिस्सा बने थे क्वाड नेशन के फॉरेन मिनिस्टर्स। ठीक है, याद रखिएगा। तो अमेरिका जो है वो क्या होने वाला है, अमेरिका के राष्ट्रपति चीफ गेस्ट बनेंगे जो बाइडेन जो है। ठीक है, अमेरिका के आधिकारिक तौर पर तीन सितंबर को सनातन धर्म दिवस घोषित किया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जॉर्जिया ने अक्टूबर को हिंदू विरासत माह घोषित किया। अमेरिका के ऑस्कर विजेता निर्देशक विलियम फ्रीडकिन का हाल ही में निधन हो गया है, ये भी काफी अभी चर्चा में बने हुए हैं। क्वेश्चन नंबर एट की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट जो है वो बोल रहा है which state government has recently launch the chief minister self reliant Abhiyan. हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर अभियान जो है वो शुरू किया है? तो वो शुरू किया है असम गवर्नमेंट ने। असम गवर्नमेंट ने हाल ही में अपने राज्य में वहाँ के यूथ को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक अभियान जो है उसकी शुरुआत की है। और असम की अगर हम बात करते हैं तो असम के जो सीएम हैं वो काफ़ी चर्चा में बने रहते हैं, अलग अलग प्रकार से आप उनको अलग अलग कारणों की वजह से उनको आप देखते रहते हैं। और आपको ये पता चलेगा कि वो जो हेमंत विश्व शर्मा जी हैं, है ना, हिंदुत्व को लेकर भी आ, काफ़ी न्यूज़ में वो बने रहते हैं और कभी-कभी उनके बयानों के कारण वो विवादों का हिस्सा जो है वो भी बन जाते हैं। ठीक है, फिलहाल अगर आप देखिए राज्य आत्मनिर्भर अभियान तो असम सरकार ने किया है। हेमंत विश्व शर्मा जो हैं वो असम के सीएम हैं, आप सभी लोगों को पता है। और हेमंत विश्व शर्मा की अगर हम बात करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें यह देखने को मिलता है कि ही recently awarded Singapore top fellowship. Himanta Biswa Sarma की अगर हम बात करते हैं तो उनके बारे में एक चीज याद रखिएगा, ठीक है, इनको अभी अवार्ड किया दिया गया है ना, ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि हाल ही में सिंगापुर टॉप फेलोशिप या हाईएस्ट फेलोशिप का अवार्ड जो है वो किसको प्रदान किया गया है? हेमंत बिस्व शर्मा को ही प्रदान किया गया है। असम की अगर बात कर रहे हैं तो असम के बारे में आपको पता ही है कि लैंड ऑफ ब्लू हिल्स के तौर पर ये जाना जाता है और गुलाब चंद कटारिया जो है वो इसके गवर्नर है। ठीक है, तो असम के बारे में एक चीज और याद रखिए, लैंड ऑफ ब्लू हिल्स, ठीक है, ये पॉइंट इसमें याद जरूर रखिएगा। क्लियर है? आइए देखिए, असम के मुख्यमंत्री को सिंगापुर का शीर्ष फेलोशिप से सम्मानित किया गया है। असम के राज्यपाल ने सरपंच संवाद मोबाइल ऐप का अनावरण किया है, अभी कुछ दिन पहले ही ये मैंने आपको कराया है। पेप्सिको असम में नया प्लांट लगाने के लिए 778 करोड़ रुपए का निवेश करेगी और असम सरकार बहुविवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए राज्य विधानसभा में एक विधेयक पेश करेगी। असम में आपको ये चीजें जो है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी। बात समझ में आ रही है? तो उस चीज को अगर आप देखेंगे तो उस चीज को थोड़ा सा रेगुलेट करने के लिए, प्रतिबंध लगाने के लिए, बहुविवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए राज्य विधानसभा में आपको असम सरकार का विधेयक देखने को मिलेगा। और चोकुआ चावल जो है, चोकुआ राइस जो है, उसको हाल ही में जीआई टैग मिला है, वो भी मैंने आपको कराया हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करते हैं कि हाल ही में सत्यजीत रे फिल्म और टेलीविजन संस्थान की गवर्नर काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो एक नाम याद रखिए, सुरेश गोपी। तो सुरेश गोपी जो है उनको अभी नामित किया गया है। इसके अलावा अगर आप देखते हैं तो एस के स्वामी जो है उनको क्या किया गया है, ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन का अध्यक्ष चुना गया। जोसित रंजन को एसईसीआई के निदेशक के पदभार संभाला उन्होंने। Raksha Ramaiah Karnataka table tennis association की अध्यक्ष चुनी गई हैं। नीरज मित्तल दूरसंचार विभाग के सचिव के पद पर उनको पदभार संभाला है अपना। और श्याम सुंदर गुप्ता जो हैं मध्य रेलवे के प्रधान मुख्य परिचालक प्रबंधक का पदभार उन्होंने संभाला है। तो अभी हाल ही में इतने मैंने आपको अपॉइंटमेंट जो है वो कराए थे, और भी कराए हैं, लेकिन अभी जो रिसेंटली आपने देखे हैं वो ये हैं, तो एक बार इनको भी रिकॉल करते चलिए। क्वेश्चन नंबर टेन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो क्या बोल रहा है, recently Banki Venkaiah Venkataiah was appointed as the head of SC/ST Commission of which state? नाम से आइडिया लग रहा होगा, देखिए, क्योंकि यहाँ पर हरियाणा में सामान्य तौर पर इस तरीके के नाम जो हैं वो देखने को नहीं मिलते। राजस्थान में भी ये नाम नहीं दिखते, मेनली आपको साउथ के क्षेत्रों में ही दिखेंगे। तो नन ऑफ the तो होगा नहीं, तो तेलंगाना जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बंकी वेंकटैया को तेलंगाना राज्य के एससी एसटी आयोग का प्रमुख जो है वो नियुक्त किया गया है। बात समझ में आ रही है? तेलंगाना की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा ये देख लीजिए कि तेलंगाना के अगर हम सीएम की बात करते हैं तो के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव जो हैं वो तेलंगाना सीएम है और कैपिटल तो आपको पता ही है हैदराबाद, है ना। तो ये भी पॉइंट याद रखिए, ठीक है। हैदराबाद की दो चीज़ें बहुत पॉपुलर हैं, ठीक है, एक आ, चार मीनार और बिरयानी, ठीक है, ये दोनों चीज़ें यहाँ की काफ़ी पॉपुलर है, ठीक है। तेलंगाना सरकार जो है वो मुख्य छा, छात्रों के लिए मुख्यमंत्री नाश्ता योजना की घोषणा उन्होंने की है, ठीक है। दूसरा आप देखिए तो कॉर्निंग इंक भारत में तेलंगाना में अपनी गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा स्थापित करेगी कंपनी। हैदराबाद को भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक मिला है। तेलंगाना सरकार गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की है, है ना। आलोक आराधे जो हैं वो हाल ही में तेलंगाना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर अभी उन्होंने शपथ ली, ठीक है। तो ये आज के हमारे दस क्वेश्चन थे। आपके लिए जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो ये कि हाल ही में भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ पर शुरू हुआ है, ये फटाफट आप देखिए और इसको कमेंट करके बता दीजिए कि सर इसका राइट आंसर जो है वो क्या है। बाकी आप पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.